हेलो प्रेंज तो मैं आज आप के साथ शेयर करने वाले हूं ब्रेड की रेसिपी जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी है और पटापट से बन भी जाती है तो चाहिए यहां पर मैंने चार ब्रेड लिये हैं उनको चोटे-चोटे टुकड़ों में कट कर लूंगी एक ब्रेड क चार पीश कर लेंगे हम और एक आज की मनें फ्रेज ताजा मलाय लिया है और थोड़ी चीनी लिये है और इलाज ची तो यह पर मैं मलाई में और सुगर मिक्स करूंगी और इलाज ची के दाने निकालके और डालके ऐसे से मिक्स कर लेंगे तो यह हमारी फिलिंग बना लेंगे हम इनको मिक्स करके सुगर और मलाई को और इलाज ची के मैंने साबूत आने डाले हैं तो यह अच्छा टेस्टर आता इनका आप चाहो तो पाउडर भी डाल सकते हैं राज़ी का पर मैं साबूत ही डाल रहे हूं तो यहां पर यह मलाई इसे मिक्स कर लेंगे है चीनी और सब को तो यहां पर मैंने ब्रेड भी कट कर लिए और मलाई को भी अच्छी से मिक्स कर लिया तो अभी इनको फ्राई कर लेंगे तो पेन में मैंने थोड़ा ओल डाला है बहुत ज़्यादा ओल ने डाला क्योंकि हमारी ब्रेड बहुत ज़्यादा ओल पी जाते तो यह बाद में हेल्दी नहीं है बाद में अनहेल्दी हो जाती क्योंकि ज़्यादा ओल में गुच जाता है तो मैंने थोड़े ही ओल में इनको सलोप लेंपे सेख लेना है तो लट पलेट करके इनको सेख लूँगी मेरी रेसीपी पसंद आए तो लाइक कमेंट से जरूर करिएगा और चैनल को सिस्क्राइब कर लिएजिएगा तो हमारी ब्रेड सारी इसी के गई है तो इनको निकाल ले रहे हूं थाली में अलग से और अभी जो हमने फिलिंग के लिए मलाई और सुगर को मिक्स करके रखा और अच्छे से दबा की प्रेस कर लेंगे तो यह हो गई हमारी तैयार तो इनको प्लेट में डाल देंगे तो कैसी लेगी मेरी रेसीपी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना हेल्दी भी है और टेस्टी भी है और फटापट से बन भी जाती है एक बार जरूर ट्राइ करिएगा बच्चों के लिए इनक्स नेक्स में और या बड़ों को भी मिठा खाने का मनों तो फटापट इसली आसानी से त्यार हो जाता है